हेलो my dear student, स्वागत है आप सभी का। चलिए भाई, अब देखो official Answer key जो है SKNAU की वेबसाइट पर जो है आ चुकी है भाई, है ना। ऑफिशियल जो है SKNAU कृषि पर्यवेक्षक, याद रखें। थोड़ा सा जो वीडियो की जो क्वालिटी है उसको आप 360 पर कर लें, तभी आपको जो है वीडियो अच्छे से दिखाई देगी भाई। क्लियर है? तो ये आपको वॉल्यूम आ रही है भाई, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलिए, तो ये official Answer key जो है आ चुकी है, है ना। सीरीज क्या है भाई? सह सीरीज है, ठीक है, सह सीरीज है। तो एक बार इसको पूरी आंसर की को जो है बता देते हैं भाई, है ना। Exam agriculture supervisor C series की हम बात कर रहे हैं, जो भी चेंजेज हुए हैं उनकी हम बात करेंगे भाई। देखो पहला क्वेश्चन क्या है, हिंदी का है। निम्नलिखित में से किसमें ए उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? किसमें हुआ है भाई? आंसर क्या जाएगा? अनुगामी, ए उपसर्ग। क्वेश्चन आंसर की तो सही है ना भाई, स सीरीज, हाँ। चलिए भाई, है ना, हिंदी में थोड़ा कंफ्यूज हो रहा है क्योंकि आंसर की सीरीज की जो है सी सीरीज की है और अपने पास भी सीरीज यही है ना। चलिए एक बार और हम इसको मैच कर लेते हैं कि भाई यही आंसर की जो बताई जा रही है ये इसी की है ना, क्योंकि हम्म, देख लेते हैं, इससे पता चल जाएगा, एक दो क्वेश्चनों से पता चल जाएगा। कांवड़िया पंथ रामदेव जी 23 का 3 होना चाहिए, हाँ यही आंसर की है भाई, सही है। चलिए हाँ भाई, ये official Answer key जो है आ चुकी है भाई, सभी विद्यार्थी ध्यान दें, official Answer key आ चुकी है। अब देखो, अब बहुत से विद्यार्थी मुझसे लड़ाई कर रहे थे, हर क्वेश्चन पर जो है आप लोगों ने जो है अंबुज और अंबुदी शब्द युग्म का सही अर्थ है बताएं भाई, साथ के साथ आप आंसर भी देते रहें, है ना। दो का तीन, है ना, दो का तीन ये है भाई, अंबुज कमल और अंबुदी समुद्र जो है। अग्नि का पर्यायवाची नहीं है अमीय, अमीय जो है तीन का तीन, अमीय जो है वो पर्यायवाची नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए ये आंसर की भाई आई थी। फिर आगे बढ़ते हैं, कमेंट कर देना भाई, कोई भी किसी भी प्रकार की दिक्कत है तो आप कमेंट कर देना। S K N U Jobner, S K N U Jobner में कृषि पर्यवेक्षक का जो है एग्जाम हुआ था और उसकी जो है ये आंसर की है। हाँ, अगला है निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द है, कौन सा जो है शब्द जो है शुद्ध है? तो आंसर क्या है? निधि। निधि जो शब्द है वो शुद्ध है। इसके अलावा पांचवा क्वेश्चन है, पानी पीकर नाम पूछना निरर्थक है, वाक्य किस प्रकार के द्वेष को, दोष को दर्शाता है? क्वेश्चन नंबर फाइव, फाइव का आंसर क्या है? मुहावरे का दोष। क्या है भाई? मुहावरे का दोष। पोल्ट्री फार्म के प्रश्न कहाँ से मिलेंगे? एप्लीकेशन में मिलेंगे। आ, देव शर्मा, राहुल गुर्जर जी, बहुत बढ़िया। शब्द अर्थ का सही संधि विकल्प है, शब्द अर्थ का। क्वेश्चन नंबर फाइव का फोर हो गया, सिक्स का टू, याद रखें आंसर है शब्दार्थ। फिर उसके बाद आ जाइए क्वेश्चन नंबर सेवन, प्रति उत्तर का सही संधि विकल्प है। प्रति उत्तर का जो आंसर की आई है ऑफिशियल, मैं उससे बता रहा हूं इसको, है ना, प्रत्युत्तर, ये इसका आंसर आएगा थर्ड। शेरनी शब्द में प्रत्यय उपसर्ग है, कौन सा जो है शेरनी शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय है? आठवां, आठवें का आंसर आएगा नी, है ना, कौन सा है भाई? शेरनी, नी प्रत्यय है। उसके बाद है उपसर्ग एवं अर्थ में सुमेलित नहीं है, उपसर्ग एवं अर्थ में सुमेलित नहीं है, तो आंसर क्या जाएगा भाई? इन्होंने जो आंसर माना है वो नी प्लस अच्छा माना है, यानी कि फोर आंसर, नाइन का फोर आंसर। फिर उसके बाद कम कर्मधारय समास किसका एक प्रकार है? कर्मधारय जो समास है वो किसका एक प्रकार है? दसवें का जो आंसर है जो माना है इन्होंने वो है तत्पुरुष समास। क्या आंसर माना है? तत्पुरुष समास। चलिए भाई याद रखें, लास्ट में गुरुजी कट ऑफ के बारे में, हाँ कट ऑफ के बारे में जो है चर्चा करेंगे, निश्चिंत रहो आप। फिर उसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर इलेवन, बहुब्रीहि समास निहित शब्द है। बहुब्रीहि समास निहित शब्द है महावीर, नवरत्न, जलमग्न, उपरोक्त सभी। ग्यारह का जो आंसर है वो है महावीर। क्या है मेरे लाडलो? महावीर जो आंसर की में आया है वो महावीर आया है। अगला क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर बारह, बारह क्या है? आसन आसन शब्द युग्म का सही अर्थ है। क्या आंसर जाएगा भाई? बारह का चार, बिछौना और निकट, ये इसका आंसर जाएगा। बासव किसका पर्यायवाची है? बासव जो है इंद्र का, असुर का, आकाश का, इच्छा का, तो आंसर क्या जाएगा थर्टीन का? फर्स्ट आंसर जाएगा इंद्र का। बासव इंद्र का पर्यायवाची है।
निम्नांकित में से किसमें स्वर संधि नहीं है? निम्नांकित में से किसमें स्वर संधि नहीं है? आंसर है संतोष, इसमें स्वर संधि नहीं है। 81 राइट है सर जी, गुड अनीता चौधरी, कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप करीब हो सिलेक्शन के, लेकिन उम्मीद अभी मत रखना। क्यों मत रखना? क्योंकि कम सीट थी, नंबर ऑफ स्टूडेंट बहुत ज़्यादा थे। यशोगान शब्द का संधि विच्छेद होगा, यशोगान का है टू, यशय और गान, है ना, ये इसका आंसर जाएगा। क्वेश्चन नंबर 16, देखो जल्दी जल्दी हम बताएंगे। क्वेश्चन नंबर 16, लोहागढ़ दुर्ग किसने बनवाया था? लोहागढ़ जो दुर्ग है वो महाराजा सूरजमल जी ने बनवाया था। राजपूताना नाम का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? राजपूताना नाम का सर्वप्रथम जो प्रयोग है वो किसने किया था? एक क्वेश्चन का आंसर है गलत माना है सर। देखो एग्रीकल्चर एक्सपर्ट, आप ऑब्जेक्शंस लगाइए, है ना, ये official Answer key है। यदि किसी भी विद्यार्थी को किसी भी प्रश्न पर डाउट है तो आप एक क्वेश्चन में आप आंसर जो है ऑब्जेक्शंस लगा सकते हैं, और एक या सब में लगा सकते हैं, बाइट आधा जो है ना वो अभी आने वाले अभी लगा सकते हैं आप एक दो दिन में, है ना, वो आप लगाइए। राजपूताना नाम का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था, ये आपके क्वेश्चन है, और इसका जो आंसर माना है वो है जॉर्ज थॉमस। फिर उसके बाद श्रावण प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी है, क्या है भाई एक? अठारह, अठारह का आंसर है तीन, चित्रित ग्रंथ है। क्लियर है भाई यहां तक, ये आपको ध्यान रखना है। फिर उसके बाद आ जाइए क्वेश्चन नंबर 19, पन्ना धाय का संबंध किससे है? मारवाड़, आमेर, मेवाड़, हाड़ौती। तो पन्ना धाय का जो संबंध है वो मेवाड़ से है। Question number 20, annals and antiquity of Rajasthan नामक पुस्तक किसने लिखी थी? George Thomas, James Tod, James Thomas या जॉर्ज टॉड? आंसर क्या माना है? जेम्स टॉड, इन्होंने जो है इस पुस्तक को लिखा था। वीर शिरोमणि महाराजा प्रताप का जन्म कब हुआ था? तो आंसर क्या भाई इसका जो है आंसर 21 का 2, 1540 में वीर शिरोमणि महाराणा प्रताप जी का जन्म हुआ था। कृषि पर्यवेक्षक, कृषि सुपरवाइजर का कृषि क्षेत्र में क्या विस्तार है वो हम करेंगे, उस पर चर्चा जो है। हाँ, 500 रुपये हैं, निश्चिंत रहिए आप। चलिए भाई, फिर उसके बाद देखते हैं ट्वेंटी, ट्वेंटी वन हो चुके हैं। फिर उसके बाद जो है आ जाइए 22, किस संत के सिद्धांत उन्नीस शिक्षा के सॉरी 29 शिक्षा के नाम से जाने जाते हैं? किसके सिद्धांत हैं जो है ना 29 शिक्षा के नाम से जाने जाते हैं? बाईस, बाईस का आंसर है 4, जाम्भोजी। अगला क्वेश्चन है कांवड़िया पंथ के संस्थापक थे। कांवड़िया पंथ के जो संस्थापक हैं वो हैं रामदेव जी।
फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। निम्नलिखित में से किसे प्राचीन काल में अहिछत्रपुर के नाम से जाना जाता था? तो आंसर क्या जाएगा भाई 24 का दो, नागौर को जाना जाता था। क्लियर है भाई यहां तक? चलिए आप आंसर की भाई मैच कर लेना। फिर अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। विश्व मानचित्र में राजस्थान की स्थिति एवं विस्तार है। विश्व मानचित्र पर जो है तो इसका जो आंसर है वो क्या जाएगा, फर्स्ट आंसर जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। 23 डिग्री 3 नॉर्थ से 30 डिग्री 12 मिनट जो है ये उत्तरी अक्षांश तक जो है आंसर जाएगा। राजस्थान भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना भाग है? तो राजस्थान भारत के क्षेत्रफल का भाई कितना भाग है, 10.41%। देखो जल्दी जल्दी बता देते हैं, official Answer key है, है ना, इसको जल्दी जल्दी बता देते हैं। बहुत बढ़िया भाई, 86 से ऊपर सही हो रहे, बहुत बढ़िया, सिलेक्शन के आप नज़दीक हो। लीलणी मीठड़ी सूखड़ी किसकी? हेलो हेलो, अच्छा वॉइस नहीं आ रही, कोई दिक्कत नहीं है, वॉइस नहीं आ रही, अभी आ गई ना वॉइस, कोई दिक्कत नहीं है भाई, है ना। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चंद्राभान जी, है ना, sir please chat sir ji, Chandrabhan ji क्या बोल रहे हैं? जरूर, वॉल्यूम क्लियर है, चलिए वॉल्यूम क्लियर है। चलिए वो क्वेश्चन का आंसर जो है आपको टिक कर दिया था, कोई दिक्कत नहीं है, आवाज़ में कोई दिक्कत आई कोई बात नहीं, एडजस्ट कर लेना आप।
वॉइस प्रॉब्लम का आ गई। चलिए निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग राजस्थान में नहीं गुजरता? कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग है जो राजस्थान से नहीं गुजरता है? थर्टी वन का आंसर टू है। राष्ट्रीय राजमार्ग तेरह जो है वो राजस्थान से नहीं गुजरता है। राजस्थान में सर्वप्रथम चीनी मिल की स्थापना कहां पर की गई थी? थर्टी टू आंसर है फोर, भोपाल सागर में प्रथम चीनी मिल की जो स्थापना है वो की गई थी। थर्टी टू का जो आंसर है वो फोर है। फिर उसके बाद जो है आ जाइए भाई थर्टी थ्री, थर्टी थ्री की बात करें औद्योगिक सेवाओं एवं थर्टी वन में टू है, थर्टी वन में टू माना है, हाँ थर्टी वन में टू है। चलिए, औद्योगिक सेवाओं एवं व्यापार हेतु एक विशेष सीमांकित क्षेत्र जिसे सीमा उत्पाद शुल्क एवं अन्य करों से मुक्त रखा जाता है। थर्टी थ्री का जो आंसर है जो इन्होंने माना है वो है विशेष आर्थिक क्षेत्र माना है। राजस्थान में डान क्षेत्र कहलाता है। राजस्थान में कौन सा क्षेत्र है जो डान क्षेत्र कहलाता है? आंसर है इसका चंबल अपवाह क्षेत्र। जल्दी जल्दी आंसर की तो देखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रथम बार पंचायती राज व्यवस्था कब लागू की गई थी? तो याद रखें भारत में दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को जो है लागू की गई थी। राजस्थान में एकीकरण से पूर्व रियासतें कितनी थीं? तो आंसर जाएगा उन्नीस रियासतें थीं। क्लियर है भाई, यहां तक कितना आंसर जाएगा? उन्नीस रियासतें। क्लियर है। चलिए फिर अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। हम देख रहे हैं सी है ना, सेक्शन सी सीरीज है हमारी और उसका आंसर जो है हम देख रहे हैं कृषि पर्यवेक्षक है ना, SKNAU कृषि पर्यवेक्षक की official Answer key। किसी भी प्रश्न पर ऑब्जेक्शन हो आप लगा सकते हैं। टोबा, झालरा व बेरी किससे संबंधित हैं? ये सभी की बात करें तो ये आपके जल प्रबंधन से हैं। अगला क्वेश्चन है थर्टी एट, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट क्या कह रहा है? धानमन दुर्ग का उदाहरण है। थर्टी एट का जो आंसर है वो क्या जाएगा? सी आंसर जाएगा, सॉरी थर्ड आंसर जाएगा जैसलमेर दुर्ग। हाँ आज हुआ है जो, आज हुआ है क्या? देवांशु शर्मा मुझे पेपर भेज दे भाई। देवांशु शर्मा मेरे नंबर पर आप मुझे पेपर भेज दीजिए, है ना। मेरा नंबर है triple nine three four seven four nine eight one. इस नंबर पर आप पेपर भेज दें और मैं आपको आंसर की कल जारी कर दूंगा। क्लियर है? चलिए इस नंबर को आप नोट करें। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट तक हो चुके हैं। फिर उसके बाद जो है थर्टी एट के बाद थर्टी नाइन, किस झील के बारे में मान्यता है कि इसे लोट इसे देवताओं ने नाखूनों से खोदकर बनाया गया था? किस झील के बारे में है? यह है नक्की झील को।
फिर उसके बाद सुमेलित नहीं है, कौन सा सुमेलित नहीं है? तो इसमें जो सुमेलित नहीं है वो है डूंगरपुर टोडी सागर, ये सुमेलित नहीं है। फिर अगले, फिर बात करते हैं 41 क्वेश्चन की, जो हमारे एग्रीकल्चर कृषि विज्ञान से प्रारंभ होते हैं। क्लियर है प्यारे विद्यार्थियों? निम्नलिखित में से सुमेलित नहीं है, सुमेलित कौन सा नहीं है? देखो अच्छा क्वेश्चन था जिसमें मिसलेनियस जो है आंसर गए थे, तो यही जो आंसर है डीएपी डाई अमोनियम फास्फेट उच्च कणाकार, ये सही नहीं है। निम्न में से, निम्न सब्जियों में से कौन एक बीजपत्री है? निम्न में से कौन एक बीजपत्री है? तो इसका जो आंसर है वो क्या जाएगा? प्याज जो है वो एक बीजपत्री मोनोकॉट है। खीस का कोलेस्ट्रम का अपेक्षित घनत्व है, यानी कि रिलेटिव डेंसिटी की बात हो रही है, है ना, रिलेटिव डेंसिटी की बात हो रही है। तो 43 का आंसर जाएगा 4। ध्यान रखें क्या आंसर जाएगा 4, 1.040 से 1.080। इंग्लिश में क्या कहते हैं? Relative density of colostrum. आगे बढ़ते हैं भाई, 83 हैं, बहुत ही कम है, but AU Jodhpur Bikaner agriculture supervisor 430 post की तैयारी करते रहें। हाँ चंदाबान जी जरूर आप तैयारी में जुड़ जाएं, है ना, जरूर भाई, बाद में डिस्कशन करेंगे, पहले आंसर की बता देता हूं मैं, फिर डिस्कशन करेंगे। पशुओं में जहरबाद रोग, जहरबाद का मतलब है आपके ब्लैक क्वार्टर डिजीज की बात हो रही है। इस रोग का जीवाणु जो है कौन सा है? तो इस रोग का जीवाणु है क्लोस्ट्रीडियम। क्या है भाई? क्लोस्ट्रीडियम। निम्नलिखित में से बैंगन की किस्मों को सुमेलित नहीं है, कौन सी किस्में बैंगन की हैं जो सुमेलित नहीं है? भाई पूरा का पूरा जो पेपर है वो आपके इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास से याद रखना है। आपका इलेवेंथ प्लस ट्वेल्थ क्लास से आपका पूरा पेपर आया है, तो जो भी आपके इलेवेंथ क्लास जो आंसर की स्थिति जो बनाई गई है वो भी इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास के अकॉर्डिंग बनाई गई है। निम्नलिखित बैंगन की किस्मों में सुमेलित नहीं है, कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है? 45 का 4 आंसर जो है आएगा, ये सुमेलित नहीं है, है ना। चलिए हाँ, कैसे मालूम करें एक बीजपत्री है दो बीजपत्री है, वो बाद में डिस्कशन करेंगे, पहले आंसर की को बताने दो यार, है ना। चलिए, फसलों एवं किस्मों में सुमेलित नहीं है, है ना, कौन सा फसलों एवं किस्मों में सुमेलित नहीं है? तो आंसर जाएगा दो, जीसी जीसी फोर जो है मूंग, ये सुमेलित नहीं है। बाकी आर एच बी दो सौ तैंतीस जो बाजरा की है, D R M R I J thirty one सरसों की है, आर टी एक सौ पच्चीस तिल की है। क्लियर है भाई यहां तक? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ककड़ी का वानस्पतिक नाम है, ककड़ी का वानस्पतिक नाम है, आंसर क्या जाएगा? कुकुमिस मेलो, किस्म क्या जाएगी? यूटिलिसीमस। क्या आंसर जाएगा? यूटिलिसीमस। फिर उसके बाद सूत्रकृमि प्रभावित मृदाओं में किस फूलों की खेती की सिफारिश की जाती है? तो क्या आंसर जाएगा मेरे लाडलो? 48 का जो आंसर है वो थर्ड है ना, ये आपके इलेवेंथ क्लास में है। मक्खन एवं घी में विशेष जो सुगंध होती है वो किस वजह से होती है? तो आंसर क्या जाएगा? डाई एसिटाइल की वजह से विशेष सुगंध होती है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। वायु द्वारा मृदा का मृदा क्षरण का प्रकार है, वायु द्वारा मृदा क्षरण का प्रकार कौन सा है? क्वेश्चन नंबर 50, इसका जो आंसर है वो क्या जाएगा? उपरोक्त सभी, उच्छलन, निलंबन, सतह सर्वण सभी मृदा क्षरण के प्रकार हैं। क्वेश्चन नंबर 51, विटामिन एवं उनकी कमी से होने वाले रोगों में सुमेलित नहीं है। Thiamine, beriberi, riboflavin, pellagra, ergosterol, rickets, phylloquinone, scurvy. तो इसका जो आंसर है 51 की बात करें तो आंसर क्या है? ये 4, फाइलोक्विनोन, स्कर्वी। निम्न में से कौन सी तकनीकी तकनीक अंगूर के प्रवर्धन के लिए उपयुक्त होती है? भाई प्रवर्धन की जो है कौन सी मेथड है ये आपसे पूछा गया है। आंसर क्या जाएगा? कठोर काष्ठीय कलम, यानी कि हार्डवुड कटिंग इसका आंसर जाएगा। क्लियर है भाई यहाँ तक? हाँ देखो कट ऑफ का आइडिया कोई नहीं लगा सकता है। हाँ वो अलग बात है कि हम फेंकोलॉजी कर सकते हैं उस चीज़ पर, है ना, क्योंकि कट ऑफ का आइडिया कोई नहीं लगा सकता। हाँ फेंकोलॉजी तो देखो कोई भी कर सकता है, मैं भी फेंक सकता हूँ कि इतनी कट ऑफ जाएगी, इतनी कम सीटों पर और आइडिया नहीं लगाया जाता है, है ना। हाँ कोई ठीक है, किसी का तुक्का बैठ जाए कि भाई इतनी कट ऑफ चले जाए तो कह नहीं सकता हूँ, है ना, किसी ने ऐसे ही तुक्के में बना दी हो, भाई पचास लोग बनाएंगे, पचास लोगों में से किसी की तो सही चली जाएगी, है ना, समझ रहे हो। चलिए, दूध में पीलापन का कारण क्या है? तो दूध में जो पीलापन है वो कैरोटीन की वजह से होता है। किसकी वजह से होता है लाडलो? कैरोटीन की वजह से होता है। सनाय का वानस्पतिक नाम पूछा था, सनाय का जो वानस्पतिक नाम है, है ना, फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर में थ्री, केसिया अंगस्टिफोलिया जो है, सनाय का वानस्पतिक नाम क्या है? केसिया अंगस्टिफोलिया। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पचपन, जब किसी फसल में बोई गई किस्म के अलावा किसी अन्य किस्म का पौधा उग आए तो उसे हम क्या कहते हैं? अन्य किस्म का यदि पौधा उग के आ जाए तो उसे अवांछित खरपतवार खरपतवार कहते हैं। भारत में डेयरी उत्पादों के आयात और निर्यात का नियामक है। 56 का जो आंसर है वो क्या है? फर्स्ट एपेडा। अब इसमें भी कई लोगों ने जो है, जब मैंने आंसर की जारी की तो मैंने आंसर की मेरी हटा दी थी। आंसर की इसीलिए हटा दी थी क्योंकि बच्चे तो क्या पागल होते हैं, है ना, क्योंकि ना तो अच्छे से पढ़ते हैं ना चीज़ों को समझते हैं, है ना। अब इसका आंसर किसी ने कुछ, किसी ने कुछ जो है एपेडा इसका आंसर था। चलिए भाई, फिर उसके बाद जो है आइए क्वेश्चन नंबर जो है निम्नलिखित निम्नलिखित बेर की किस्मों में सुमेलित नहीं है, कौन सा सुमेलित नहीं है ये क्वेश्चन था और इसका जो आंसर है वो फोर है, सेब पछेती है, ये सुमेलित नहीं है। इन्होंने जो आंसर माना है वो ये माना है। दूध में वसा परीक्षण की सबसे उत्तम विधि है। दूध में वसा परीक्षण की जो सबसे उत्तम विधि है वो गड़बड़ विधि है। पपीते के उच्च घनत्व रोपण में 1.25 मीटर इंटू 1.25 मीटर की दूरी पर प्रति हेक्टेयर कितने पौधे लगाने होंगे? तो इसका जो 59 है इसका जो आंसर है वो क्या जाएगा? चौंसठ सौ। भाई आपको क्या करना है, वन हेक्टेयर का पूछा है तो प्रति हेक्टेयर मतलब दस हज़ार मीटर स्क्वायर में आपको 1.25 मीटर इंटू टू 1.25 मीटर का भाग दे देना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं 60। यदि किसी पशु के सीनों पर छल्लों की संख्या तीन है तो पशु की उम्र क्या होगी, है ना। ये क्वेश्चन है कि भाई यदि पशु के सीनों पर छल्लों की संख्या जो है 60, तो आंसर क्या जाएगा? 60 का जो आंसर है वो दो जाएगा, साइड का आंसर दो जाएगा। सर लैब असिस्टेंट में तीन गलत हैं, पाँच सौ रुपये मांग रहे हैं, क्या करें सर? देख लीजिए, कोई भी अगर कोई एक सिंगल पर्सन भी लगा लगा देगा तो भी काम हो जाएगा। जरूरी नहीं है कि आप सभी ऑब्जेक्शंस लगाओ, है ना। जितने भी स्टूडेंट हैं उसमें से कोई एक ऑब्जेक्शन भी लगा देगा तो भी जो चेंज होगा वो सबके लिए होगा समान रूप से। क्वेश्चन नंबर इकसठ, पनामा बिल्ट नामक रोग किस फसल से संबंधित है? पनामा बिल्ट नामक रोग केला से संबंधित है। किससे है? केला से। मीठी साइलेज में किस अम्ल की मात्रा अधिक होती है? मीठी साइलेज में किस अम्ल की मात्रा अधिक होती है? आंसर जाएगा लैक्टेट अम्ल की जो मात्रा है वो मीठी साइलेज में क्या होती है? अधिक होती है। क्वेश्चन नंबर तिरसठ पर आते हैं। टमाटर की प्रति हेक्टेयर रोपाई हेतु इष्टतम पौधशाला क्षेत्रफल की आवश्यकता। पानी का ब्रेक लेता हूं, आंसर दीजिए इसका। लाइक कर दें भाई, चलिए लाइक कर दें। रोजाना आठ बजे, रोजाना आठ बजे हमारी लाइव क्लास होती है।
आप पैंसठ परसेंट बन रहे हैं तो राव जी देखो इसमें आप पैसा लगा दीजिए भाई, फिर तो देखो आपके पास पंद्रह सौ रुपये हैं तो आप लगा दीजिए। टमाटर की प्रति हेक्टेयर रोपाई हेतु इष्टतम पौधशाला क्षेत्रफल की आवश्यकता होती है। तिरसठ की बात करें तो आंसर क्या जाएगा, सौ से एक सौ पच्चीस वर्ग मीटर। ये आपके इलेवेंथ क्लास से आंसर इन्होंने माना है। जो बुकों में जो भी रेफरेंस बुक हैं उनके अकॉर्डिंग इन्होंने आंसर नहीं माना है। क्यों नहीं माना कि जो जो रेफरेंस बुक हैं वो इंडिया लेवल पर चलती हैं और एग्जाम जो है एग्जाम जो है आपके राजस्थान का था, इसलिए इन्होंने क्या है आंसर इसको तिरसठ का जो आंसर है वो टू माना है। सिंचाई जल की आवश्यकता का सही सूत्र है। चौंसठ का आंसर है फर्स्ट, जलमान माइनस प्रभावी वर्षा प्लस मृदा नमी। क्लियर है भाई यहाँ तक? चलिए क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। क्या करा है क्वेश्चन पैंसठ, गाय एवं गाय व भैंस का औसत शारीरिक तापमान कितना होता है? टोटल पेपर इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास से है। टोटल टोटल पेपर जो है इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास से है विजय कोटा। तो पैंसठ का जो आंसर है वो क्या है, दो, thirty eight point five degree Celsius. उसके बाद सर्वाधिक विटामिन ए किस में पाया जाता है? इसका आंसर जो है गाजर है। मैंने जब पहले आंसर की बनाई थी उसमें मैंने गलत बता दिया था, फिर उसके बाद मैंने यूट्यूब पर डाला था और ये जब मैंने यूट्यूब पर प्रश्न डाला तो मैंने इसका आंसर गाजर बताया था। यूट्यूब पर मैंने फिर से प्रश्न डाला तो बच्चों ने चाहे जैसे बोला था ये वो इधर का उधर का पता नहीं जन क्या क्या बोला, पढ़ाना नहीं आता, ये नहीं आता, फलाना नहीं आता। अरे भाई आंसर जब गाजर ही है इसका, सीधी सी बात है तो गाजर ही रहेगा भाई, है ना। गाजर में सबसे ज़्यादा विटामिन ए होती है, है ना। अब क्या है, ट्वेल्थ के बच्चे हैं ना तो उनको कुछ पता होता है बेचारों को, ट्वेल्थ के छोटे छोटे बच्चे होते हैं। अब एक बात तो कोरा कागज है बेचारों को, अब बेचारों को नहीं पता भाई, कोरा कागज कागज है बेचारा, जो सिखाया जाता है वो सीख लेते हैं बेचारे, छोटे छोटे नादान तो बालक रहते हैं, उनको नहीं पता होता है। भेड़ की संकर नस्ल जो है अभिवस्त्र जो है किसका संकरण है? क्वेश्चन नंबर सड़सठ का आंसर जो है जाएगा दो, रेम्बुलेट, अभिवस्त्र जो है रेम्बुलेट और चोटला का। फिर उसके बाद जो है आ जाइए भाई अड़सठ, एक्सरे दिए हैं, हाँ तो आप उसमें करो ना राव, आप कीजिए, उसमें ऑब्जेक्शंस लगाइए। राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की स्थापना किस वर्ष की गई थी? राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की जो स्थापना है अड़सठ का आंसर जो है फर्स्ट उन्नीस सौ पैंसठ। तुलसी का पौधा है, तुलसी का जो पौधा है यानी कि किस कुल का है? हाँ कोई भी बुक का रेफरेंस डाल दीजिए आप राव जी, है ना। सिक्सटी नाइन है ना, इसकी यदि बात करें तो इसका आंसर लेमिएसी।
उसके बाद निम्नलिखित में से कौन सी भैंस की नस्लें और उनका निवास सुमिलित नहीं है, ये आपसे पूछा है। सत्तर, सेवेंटी का आंसर क्या जाएगा? फोर, क्योंकि भदावरी जो है कहाँ की है भाई? आपके आगरा की। क्लियर है भाई यहाँ तक? ये हो गया आपके सत्तर। फिर उसके बाद सत्तर के बाद इकहत्तर, स्क्वैश में न्यूनतम फल रस, यानी कि आपसे बात पूछी है minimum fruit juice content required in squash, तो जो सेवेंटी वन है इसका जो आंसर है वो फर्स्ट है, पच्चीस प्रतिशत जो है रहता है। दूध में प्रोटीन किस रूप में पाई जाती है? बहत्तर, और बहत्तर का आंसर जो है कोलाइडल निलंबन के रूप में। फलपात में, फलपात की यदि बात करें तो याद रखना है, शुद्ध हिंदी दे दी इन्होंने जैम, है ना। जैम आपसे पूछा है कि भाई जैम में आ, क्या पूछा है? टीएसएस पूछा है, तो 73 का जो आंसर है वो जाएगा फर्स्ट, अड़सठ होता है जैम में। क्लियर है? चलिए फिर उसके बाद देखते हैं 74, 74 दुधारू पशुओं में दुग्ध ज्वर यानी कि causative agent of milk fever, तो आपको पता ही है भाई कैल्शियम की कमी से होता है। 74 का आंसर फोर माना है। कंपोस्ट बनाने की बेंगलोर विधि किसने विकसित की थी? तो याद रखना है जो एल एन आचार्य है इन्होंने जो है इसको विकसित किया था। निम्न में से लोह तत्व का समृद्ध स्रोत है, लोह का समृद्ध जो स्रोत है जो आंसर माना है वो क्या है? करौंदा। करौंदा जो है लोहे का समृद्ध स्रोत है। क्लियर है? चलिए भाई आगे बढ़े, है ना, मैच कर लेना भाई, ये सी की है, पेपर कोड सी है। उसके बाद दूध में स्टार्च की मिलावट की जांच के लिए, भाई दूध में यदि स्टार्च की मिलावट है तो कौन सा भाई? आयोडीन विलयन से। याद रखें स्टार्च की मिलावट है तो आयोडीन विलयन। घी को अधिक तापक्रम पर संग्रह करने से उसमें अम्लता, उसमें अम्लता क्या होगी? 78 में 3 बढ़ जाती है। अम्लता क्या होती है? बढ़ जाती है। क्लियर है भाई यहाँ तक? 78 में इन्होंने 3 माना है, 77 में 2 माना है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। 73 हो गए, नहीं 74, 75, 76, 77, 78 और 79। 79 बकरी की औसतन श्वसन गति प्रति मिनट कितनी होती है? बकरी की भाई 79 का आंसर जो है 2, 12 से 20। पेपिलियो डेमोलियस किस कीट का नाम है? पेपिलियो डेमोलियस जो है किस कीट का नाम है? तो जो नींबू की तितली है, ये किसका नाम है लाडलो? नींबू की तितली। क्लियर है? अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं।
क्षारीय मृदा में किस पोषक तत्व की कमी पाई जाती है? 81 का आंसर जो है फोर आएगा, सभी की कमी पाई जाती है। निम्न फसलों का लवण सहिष्णु का सही क्रम है। 82, 82 का जो आंसर है वो थ्री जाएगा। थ्री मतलब जो है पालक, फिर उसके बाद टमाटर, फिर उसके बाद भिंडी आंसर जाएगा। फिर उसके बाद आइए निम्न में से असत्य कथन है। असत्य कथन जो है 83, 83 की यदि बात करें तो थ्री यानी कि बकरी की गर्भकाल अवधि भेड़ से कम होती है, ये असत्य है। बाकी भैंस की गर्भकाल अवधि गाय से अधिक होती है, सही है। भैंस और गाय की मध्य चक्र अवधि समान होती है, सही है। क्लियर है। चलिए फिर उसके बाद जो है 84, टमाटर की कौन सी बहु रोग रोधता वाली जो है किस्म है, ये आपसे पूछी थी। तो 84 का आंसर जो है इन्होंने माना है टू, अर्का रक्षक। क्या है? अर्का रक्षक जो है इसका आंसर है। पोटेशियम क्लोराइड में साठ प्रतिशत क्या होता है? 85 की यदि बात करें तो के टू ओ होता है। किसान खाद में कैल्शियम का अंश आपसे पूछा है, किसान खाद में कैल्शियम का अंश कितना होता है? आठ प्रतिशत होता है। क्लियर है मेरे लाडलो? आठ प्रतिशत। फाइनल रिजल्ट आ जाएगा अब, अब जल्दी आ जाएगा फाइनल रिजल्ट। क्वेश्चन नंबर 87 की बात करेंगे, भिंडी में पीत सिरा रोग से कौन सी किस्म प्रतिरोधी नहीं है? कौन सी किस्म जो है प्रतिरोधी नहीं है? 87 में टू पूसा मखमली, ये प्रतिरोधी नहीं है। यही आंसर जो है मैंने भी दिया था, जब मैंने आंसर की जारी की तब मैंने यही आंसर दिया था। भारत में कृषि का इतिहास पुस्तक के लेखक तो ये डॉक्टर एम एस रंधावा जी हैं, ये आपको ध्यान रखना है। 88 का थ्री। किस विदेशी नस्ल की गायों के शरीर का रंग काला और सफेद होता है? 89 की यदि बात करें तो होलिस्टिन फ्रीजियन जाएगा। सिंचाई का साधन जिसमें लोहे के बड़े पहिए पर छोटी छोटी बाल्टियों की माला होती है, छोटी छोटी बाल्टियों की जो माला होती है, आंसर क्या जाएगा? रहट इसका आंसर जाएगा। प्राथमिक भूपरिस्तरण यंत्र है, है ना, ये क्वेश्चन आया था भाई प्राथमिक भूपरिस्तरण, तो जो डिस्क हल होता है, डिस्क हल ये जो है प्राथमिक भूपरिस्तरण यंत्र है, है ना। डिस्क हल जो रहता है वो प्राथमिक भूपरिस्तरण यंत्र है, ठीक है। फिर उसके बाद आ जाइए भाई क्वेश्चन नंबर 92, निम्नलिखित शुष्क जलवायुवीय वनस्पतियों में सुमेलित नहीं है। कौन सा सुमेलित नहीं है? 92, 92 में 2 आएगा, विलायती बबूल, है ना, विलायती बबूल आएगा। फिर उसके बाद जो है परंपरागत कृषि विकास योजना की शुरुआत किस वर्ष में हुई थी? तो याद रखें 2015 में ये योजना आई थी।
है ना। तो 93 का आंसर क्या जाएगा, दो आंसर जाएगा। चलिए लाइक कर देना भाई वीडियो को, और हमारे Agri Power JAIPUR coaching application, नई एप्लीकेशन को डाउनलोड करें, वहाँ पर इस क्वेश्चन की जो है पीडीएफ, इसकी पूरी पीडीएफ अच्छे से टाइप करके परफेक्ट वे में मैं आपको वहाँ पर दे दूंगा। तो इसलिए एप्लीकेशन, ये जितने भी हमारे पेपर हैं वो आपको एप्लीकेशन पर आपके हमारे पर मिल जाएंगे। आम की संकर किस्म है, आपको बताना है आम की कौन सी किस्म जो है संकर है। तो इसमें से भाई 94 का आंसर 3 जाएगा, सिंधु जो किस्म है वो संकर है। यदि किसी, है ना, आवाज़ आ रही है, सही है, यदि किसी बीज का अंकुरण प्रतिशत 80 है और वास्तविक उपयुक्तता मान 72 है तो बीज का शुद्धता प्रतिशत होता है या होगा। तो याद रखना है आंसर जाएगा 90। फिर उसके बाद नक्षत्रों की, अगला क्वेश्चन क्या है, नक्षत्रों की गति के आधार पर की जाने वाली कृषि पद्धति। देखो इलेवन ट्वेल्थ क्लास से पूछा है, 86 का जो आंसर है वो क्या जाएगा, बायोडायनेमिक खेती। क्लियर है। फिर उसके बाद जो है 97 की बात करें तो दूध में अम्लता परीक्षण के लिए किस अभिकर्मक का प्रयोग किया जाता है। अम्लता परीक्षण की यदि बात करें तो आंसर जाएगा सोडियम हाइड्रोक्साइड। क्या किया जाता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड। क्लियर है। फिर उसके बाद जो है 98 संपर्क सातनासी, संपर्क सातनासी जो है ये आंसर जाएगा पैराक्वेट। संपर्क सातनासी है पैराक्वेट, ये आंसर जाएगा। राजस्थान में कृषि जलवायु खंडों और जिलों में सुमिलित नहीं है, कौन सा सुमिलित नहीं है भाई, ध्यान रखें। ये पीडीएफ आपको Agri Power JAIPUR coaching की जो हमारी नई एप्लीकेशन है प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए, उस पर ये आपको पीडीएफ और विद आंसर की अच्छे से टाइप करके मैं अपलोड करवा दूंगा। क्लियर है। 99 का जो आंसर है वो 3 है, अजमेर थर्ड भी ये गलत है। निम्न में से किस फसल की नर्सरी बनाकर भी रोपाई की जाती है, आंसर जाएगा सौंफ। ये आपके अब जाके 100 क्वेश्चन हुए हैं। अब आप बताओ भाई क्या दिक्कत है, ठीक है। आपके 100 क्वेश्चन जो हैं वो कंप्लीट हो गए। चलिए भाई अब हम बात कर लेते हैं, थोड़ा सा बताएं भाई क्या है। सर नंबर 2 कैसे चेक करें, भंडारी ग्रुप किस चीज़ का नंबर दें भाई। याद रखें हमारी application Agri Power JAIPUR coaching के नाम से प्ले स्टोर पर है, वो आप चेक कीजिए। नंबर क्या दें, नंबर 2 कैसे चेक करें, भंडारी ग्रुप, ये सी है, टेस्ट ये सी है। और बताएं मैं 80 सही है आंसर टी में नहीं भाई, 80 में बात नहीं बनेगी, है ना। यदि आप जनरल ओबीसी हो तो 80 में बात नहीं बनेगी, है ना। कम से कम नहीं तो जनरल ओबीसी को 85 क्रॉस करना ही पड़ेगा।
अच्छा एक और चीज़ है, 85 छोड़ो इसमें, मैं एक चीज़ बता देता हूँ, विद्यार्थी बहुत ज़्यादा इसमें असमंजस की स्थिति में है। देखो भाई सीधी सी बात है, इसमें वेटेज जो है बीस, बीस नंबर जो है, 20% जो वेटेज है वो आपके एकेडमिक नंबर का है और 80% वेटेज जो है आपके किसका है, अ, पेपर का है। ये पता है कि नहीं पता है? 20% वेटेज आपका किसका है, याद रखने, क्वेश्चन पे क्यों जा रहे हो आप, आप क्वेश्चन पे मत जाओ ना, आप क्वेश्चन पे मत जाओ कि भाई इतने सही हो रहे हैं इतने हो रहे हैं, आप इस पे जाओ। ये वेटेज यदि ये वेटेज आपका जो है 85, 85 प्लस आ रहा है, ये वेटेज जो है ये आपके एकेडमिक नंबर है ना, नंबर इसका वेटेज यदि आपका जो वेटेज है वो, वो आ रहा है आपका वेटेज 85, ठीक है, 85, 85 प्लस आ रहा है, तो आप ये मान लो आप सेफ जोन में हो। सेफ जोन ये है किसके लिए भाई, जनरल एंड ओबीसी के लिए, ठीक है। और बाकी के जितने भी कैटेगरी हैं, कोई भी एक्स वाई जेड, यदि आप 80 प्लस में हो तब आप सेफ जोन में हो, ठीक है। ये आपके जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस, चाहे वो महिला हो चाहे वो पुरुष हो, तो आप सेफ जोन में हो। अदर के लिए अदर्स, अदर कैटेगरी मेरे अकॉर्डिंग जो है 80 प्लस हैं तो सेफ जोन में है, ठीक है। चलिए, हाँ विजय कोटा जी, आप ये, ये चेक करो, बहुत से विद्यार्थी क्या यहाँ पर भी मात खाएंगे, है ना, जिन विद्यार्थियों के ज़्यादा आ रहे हैं ना वो यहाँ पर भी मात खाएंगे। क्यों मात खाएंगे भाई, 20% वेटेज दिया हुआ है, 20% में आपके 11th class भी देखी जाएगी, आपके 12th class भी देखी जाएगी, आपके जो है ग्रेजुएशन भी देखी जाएगी, समझ रहे हो, तो ये सारी चीज़ें देखी जाएंगी आपके। हाँ ओनली एग्रीकल्चर की टेस्ट सीरीज लेनी है सहदेव आशिया जी, वो पाँच सौ, पाँच सौ रुपये में ही है। तो याद रखें भाई, आपको 20% अकादमिक नंबर और आपके 80% जो है इसका वेटेज रहने वाला है, जो आपके, आ, जो आपने पेपर दिया है इसका वेटेज रहने वाला है, समझ रहे हो। तो सिलेक्शन जो है दोनों का जोड़ के होगा। आप क्या सोच रहे हो, आप ये सोच रहे हो सर हमने पेपर दे दिया, पेपर में इतने आ गए, अरे पेपर के आधार पर कट ऑफ कौन बताता है भाई, है ना। जो ये कट ऑफ बता रहा है कि पेपर में जिसके इतने आए सिलेक्शन हो रहा है, तो गलत है, है ना, नॉलेज नहीं है उसको, है ना। एकेडमिक नंबर प्लस वेटेज दोनों चीज़ें जुड़ेंगी इसमें, पता कि नहीं पता है, साफ साफ मेंशन है ना उस चीज़ में भाई कि एकेडमिक नंबर ऐड होंगे, ठीक है। सहदेव आसिया जी वो कंप्लीट पैकेज है, वो 500 रुपये का है, उसमें अपन कुछ नहीं कर सकते। और बताएं भाई क्या है, अब देखो ये जो आंसर की है इसमें रेयर केस में कोई चेंज होगा, मैं ऑनेस्टली बता रहा हूँ। आप पाँच सौ रुपये लगा लो, कोई दिक्कत नहीं है, किसी भी क्वेश्चन में डाउट है, है ना। एग्रीकल्चर का तो मैं ये कह सकता हूँ कि एग्रीकल्चर में तो आंसर रेयर केस में चेंज होगा, है ना, आंसर चेंज एग्रीकल्चर में नहीं होंगे। हाँ, हालांकि आपकी कोशिश है वो आप कर लीजिए, है ना। एससी है मेरी, हाँ आप सेफ जोन में हो। यदि आपके एससी में 83 हैं, 83 क्या भंडारी ग्रुप 83 क्या है, 83 क्या, देखो आप समझ ही नहीं रहे हो बात को, मैं क्या कह रहा हूँ। देखिए जिस विद्यार्थी को किसी भी प्रकार की जो है समस्या रहती है, देखो मैं बता देता हूं आपको, यहां पर हम बात करेंगे, हाँ ये देखिए हम बात करेंगे लाडलो, ये आपका SKNU की बात करेंगे हम, SKNAU, यहाँ से फिर हम वेबसाइट पर जाएंगे, ये वेबसाइट, हाँ इससे फिर हम उस वेबसाइट पर जाएंगे, ये SKNU की वेबसाइट है। चलिए Agriculture supervisor का फैब में हो सकता है कि हाँ होगा ना धर्मेंद्र जी, हंड्रेड परसेंट होगा। आर्यन सिंह हिंदी वाले क्वेश्चन में आप चेक कर लीजिए। Ankur Pancholi ji technical assistant AU Kota, हाँ उसका आप मुझे भेज दीजिए ना, ये जॉब निर्वाला खुल नहीं रहा है। हाँ नॉन टीचिंग एडवर्टाइजमेंट, हाँ ये रहा ना डायरेक्ट लॉग इन, ये ये वेबसाइट है, यहाँ पर दिया हुआ है recruitment non teaching visit portal, तो हमने पोर्टल को विजिट कर लिया है, है ना। विजिट करने के बाद नहीं, श्रवण कुमार जी इलेवेंथ की क्लास में वो चीज़ गलत दे के रखी है, तो वो गलत है तो गलत है, हर चीज़ को आप गलत नहीं मान सकते हो, समझ रहे हो, हर चीज़ को। ऐसे तो एग्रोनॉमी को भी उन्होंने जो है आ, शायद लैटिन दे के रखा हुआ है, तो वो तो गलत है भाई, जो चीज़ गलत है वो गलत है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर इन्होंने दिया हुआ है हम्म Agriculture supervisor, ये रहा Agriculture supervisor का, ये रहा ना, ये पीडीएफ ओपन नहीं हो रही है। हाँ नोटिफिकेशन, चलिए ओपन नहीं हो रहा है, जबकि इसमें अकादमिक जो नंबर हैं वो आपके जो हैं दिए हुए हैं, उसको भी आपको देखना है, देख लेते हैं। इसमें जो है साफ साफ दिया हुआ भाई अकेडमिक नंबर जो है। हम्म, मेरे पास फाइल नहीं है वरना मैं दिखाता इसको, अभी शायद मिस हो रही है कहीं फाइल। हम्म, चलिए परीक्षा स्ट्रीम थी वो नहीं है हमारे पास, कोई दिक्कत नहीं है। तो परीक्षा स्ट्रीम में साफ साफ जो है अकेडमिक नंबर जो है दिए हुए हैं, देखो इसमें देख के बता देता हूँ मैं, है ना, तो ये देख लेना भाई, है ना। चलिए और कोई क्वेश्चन बताएं भाई, आपके क्वेश्चन बताएं। देखो ये आपके दिए हुए हैं अकादमिक नंबर जो है, अकादमिक नंबर के बीस परसेंट, बीस अंक दिए हुए हैं। देखो इसमें आपके दिए हुए हैं एक तो टेंथ क्लास, एक ट्वेल्थ क्लास और एक ग्रेजुएशन, है ना। यहाँ पर भी वेरी करेगा आपकी जो कट ऑफ है ना, यहाँ पर भी वेरी करेगी, साफ साफ दिया हुआ भाई, यहाँ पर भी वेरी करेगी। Pearl millet word which language, ये तो मुझे भी नहीं पता भाई, हमने जीवन में नहीं पढ़ा ये तो। चलिए और बताएं सर आपके अकॉर्डिंग फाइनल कट ऑफ, देखो दिलखुश सैनी जी फाइनल कट ऑफ का देखो आइडिया नहीं लगा सकते, कम ये तो ट्वेंटी सिक्स आपकी सीटें हैं, है ना। हाँ ये है, मैंने सेफ जोन बता दिया कि भाई आप सेफ जोन में हो, फाइनल कट ऑफ कोई नहीं लगा सकता है। मिलेट बाजरा, पेपर भेज दें भाई मुझे, पेपर के आधार पर जो है चेक करेंगे। हाँ सहदेव आशिया जी, उस पर काम चल रहा है, नई बुक पर काम चल रहा है। Kappu dancer, hello sir, good evening Kappu dancer. Ankur Pancholi ji, इसका आंसर तो भाई है ना, आप मुझे पेपर भेजिए, है ना, पेपर भेजिए जिस किसी का भी पेपर है। ठीक है प्यारे विद्यार्थियों, तो हमारे जो है ये टेस्ट सीरीज आप लें और इस टेस्ट सीरीज में आपके इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास का कंटेंट भी इंक्लूड है, साथ में इस टेस्ट सीरीज में आपको इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास के चैप्टर वाइज जो है क्वेश्चन भी मिलेंगे। ठीक है प्यारे विद्यार्थियों, चलिए thank you so much for watching video, thank you so much.